नमस्कार दोस्तों, welcome in RPSC on YouTube channel. दोस्तों मैं हूं कपिल चारण, व्याख्याता राजनीति विज्ञान, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों rpsc के द्वारा जो पॉलिटिकल साइंस के लिए जो नया सिलेबस जारी किया गया है उस सिलेबस को डिटेल से डिस्कस करेंगे और इस सिलेबस के किस पोर्शन के लिए हमें कौन सी किताबों का अध्ययन करना चाहिए और किस रणनीति से अध्ययन करना चाहिए, वो सारा का सारा जो डिस्कशन है हम इस वीडियो में करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों सबसे पहले बात करें आपके जो पॉलिटिकल साइंस के सिलेबस की, तो इसके तीन पार्ट हैं, एक तरह से चौथा पार्ट भी मान सकते हैं साइकोलॉजी को, लेकिन बेसिकली पॉलिटिकल साइंस के तीन पार्ट है, जिसमें पहला जो पार्ट होता है वो संबंधित होता है सीनियर सेकेंडरी लेवल, यानी कि ये आपके टेन प्लस टू यानी इलेवंथ और ट्वेल्थ का लेवल होता है। इसके सिलेबस की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको पॉलिटिकल थ्योरी यानी राजनीतिक सिद्धांत, इसका अर्थ, इसका उपयोगिता के बारे में पढ़ना पड़ता है। इसके अलावा कुछ संकल्पनाएं पढ़नी पड़ती है, जैसे अधिकार हो गए, लिबर्टी स्वतंत्रता हो गई, समानता हो गई, न्याय हो गया, धर्मनिरपेक्षता हो गई। पहले दोस्तों पुराने सिलेबस में नागरिकता और विकास भी ऐड थे, उनको अब हटा दिया गया है। इसके अलावा आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना होता है, जिसमें संविधान सभा हो गई, प्रस्तावना हो गई, संविधान की मुख्य विशेषताएं हो गई, फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार हो गए, नीति निर्देशक तत्व हो गए। इसके अलावा आपको संघवाद पढ़ना पड़ता है, इसमें आपको थ्योरी भी पढ़नी पड़ती है और वर्तमान में इंडिया में क्या प्रैक्टिस किया जा रहा है वो पढ़ना पड़ता है। साथ ही जो केंद्र राज्य संबंध हैं उनमें क्या क्या बदलाव आ रहे हैं, नित नए बदलाव जो आ रहे हैं, इमर्जिंग ट्रेंड्स हैं, वो पढ़ने पड़ते हैं। इसके अलावा केंद्र सरकार के तहत आपको राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद, संसद, सुप्रीम कोर्ट पढ़ना पड़ता है। राज्य सरकार के तहत गवर्नर, मुख्यमंत्री, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर पढ़ना पड़ता है, विधानसभा, हाईकोर्ट, ये सब पढ़ना पड़ता है। लोकल गवर्नमेंट के तहत पंचायत राज, अर्बन जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है यानी कि शहरी स्थानीय स्वशासन पढ़ना पड़ता है। इंडियन पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में था चैलेंजेज ऑफ नेशनल बिल्डिंग यानी राष्ट्र निर्माण में कौन कौन सी चुनौतियाँ आई है वो पढ़नी पड़ती है। पार्टी सिस्टम, दलीय व्यवस्था, रिसेंट डेवलपमेंट्स इंडियन पॉलिटिक्स, भारतीय राजनीति में कौन कौन से बदलाव हुए हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के तहत कोल्ड वार हो गया, एंड ऑफ कोल्ड वार यानी शीत युद्ध का अंत कैसे हुआ, अमेरिकी वर्चस्व जो रहा शीत युद्ध के अंत के बाद, और वर्तमान जो वर्ल्ड का सिनेरियो क्या है, समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व कैसे रहा, तो वो चीज़ें हैं। इसके अलावा भारत की विदेश नीति के बारे में इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, role of India in UN यानी संयुक्त राष्ट्र में भारत का रोल क्या है, क्या भारत को संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद की सदस्यता मिलनी चाहिए। इसके अलावा इंडिया नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन उसके बारे में है, और इंडिया के सामने कौन कौन से चैलेंजेज हैं। तो ये पूरा सिलेबस है टेन प्लस टू का। तो दोस्तों अगर आपने देखे होंगे तो इस जो सिलेबस के हैं टू द ये टॉपिक देखिए, कुछ टॉपिक तो बिल्कुल आ, ये प्रेसिडेंट हो गए, लगभग ये पूरा का पूरा सिलेबस है आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ ट्वेल्थ की जो किताबें चलती हैं, मैं भी आपको डिस्कस भी करूंगा इन किताबों के बारे में, विद फोटोज एनसीईआरटी की कक्षा ग्यारह और बारहवीं की किताबों से हूबहू उठाया गया, हूबहू टू कॉपी उठाया गया है, तो आपको बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा। तो आप इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी ओरिजिनल किताबें खरीदीजिएगा, कोई सार मत खरीदीजिएगा। एनसीईआरटी की ग्यारह बारहवीं की एनसीईआरटी की इलेवन में दो किताबें चलती है, राजनीतिक सिद्धांत और भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार, और ट्वेल्थ में दो किताबें चलती है, स्वतंत्र भारत की राजनीति, और इसकी जिसमें आपको ये मिलेगा कि राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ कौन सी रही, पार्टी सिस्टम कैसे रहा, इंडियन पॉलिटिक्स में रिसेंट डेवलपमेंट क्या क्या हो रहे हैं वो मिलेंगे। और ट्वेल्थ में चलती है स्वतंत्र स्वतंत्र भारत की राजनीति हो गई एक तो, और एक समकालीन विश्व राजनीति जिसके तहत आपको कोल्ड वार और अमेरिकी वर्चस्व, ये हूबहू यूएन में भारत का रोल वगैरह पूरे टॉपिक है एज अ टीच आपको उसमें मिल जाएंगे। इसके लिए तो आपको इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़नी है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि जो एक बेयर एक्ट की किताब आती है, बेयर एक्ट, जिसमें संविधान होता है, हूबहू संविधान होता है, कानून प्रकाशन की बेयर एक्ट की किताब आती है, वो आपको पढ़ना है। उसमें संविधान के जो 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 टॉपिक है उनके अनुच्छेद आपको हूबहू वहाँ से पढ़ना है। जैसे फंडामेंटल राइट्स हो गया, डायरेक्टिव ऑफ प्रिंसिपल्स हो गए, तो वो आपको वहाँ से बेयर एक्ट की जो किताब है उससे पढ़ना है। ठीक है, तो ये आप इलेवन ट्वेल्थ का जो पोर्शन है यहाँ से पढ़ना है। उसके बाद आते हैं दोस्तों ग्रेजुएशन लेवल, स्नातक स्तर। इसमें पॉलिटिकल थ्योरी है, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न परसेप्टिव यानी कि आधुनिक और परंपरागत दृष्टिकोण वो पढ़ना है, राज्य क्या है, इसकी प्रकृति क्या है, इसके कार्य क्या है, संप्रभुता क्या है, बहुलवाद क्या है, वो पढ़ना है। इसके अलावा जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के जो तीन अंग होते हैं, जैसे आपके विधायिका, जिसके तहत आपको संसद पढ़नी है। पहले देखो दोस्तों, पहले कुछ नहीं था, स्पेसिफिक नहीं था, इस पर इस बार नए सिलेबस में विशेष बता दिया गया है। पार्लियामेंट के अंतर्गत आपको यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लैंड और फ्रांस की पार्लियामेंट को पढ़ना है। इसके अलावा अमेरिका की जो कांग्रेस है पार्लियामेंट उसको पढ़ना है, और स्विट्जरलैंड की जो फेडरल असेंबली उनको पढ़ना है। इसके अलावा कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव में आपको यूनाइटेड किंगडम की किंग एंड प्राइम मिनिस्टर के बारे में पढ़ना है, अमेरिका में प्रेसिडेंट की क्या रहता है वो पढ़ना है, फ्रांस के प्रेसिडेंट को पढ़ना है, यूनाइटेड किंगडम के प्रेसिडेंट को पढ़ना है। इसके अलावा जुडिशरी के तहत आपको यूनाइटेड किंगडम की जुडिशल सिस्टम को पढ़ना है, अमेरिका के फेडरल जुडिशल सिस्टम को पढ़ना है, और फ्रांस के जो एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट्स हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉस हैं उनको आपको पढ़ना है। इसके अलावा शक्तियों का पृथक्करण पढ़ना है, चेक एंड बैलेंस क्या होते हैं शक्ति पृथक्करण में वो पढ़ना है, डेमोक्रेसी के प्रकार, तानाशाही क्या होती है, पार्लियामेंट्री एंड प्रेसिडेंशियल सिस्टम क्या होता है, फेडरल एवं एकात्मक शासन व्यवस्था क्या होती है वो पढ़नी है, जनप्रतिनिधित्व के सिद्धांत पढ़ने हैं, पॉलिटिकल पार्टीज कौन कौन सी है यूके में, ये नया टॉपिक ऐड हुआ है, पॉलिटिक ये पूरा पूरा नया टॉपिक ऐड हुआ है सिलेबस में। Political parties in UK, USA, France, Switzerland, pressure group क्या है यूके, यूएसए, ये पढ़ना है। इसके अलावा पॉलिटिकल थॉट, जिसमें से पहले जो दादाभाई नौरोजी थे वो शामिल थे, अब उनको हटा दिया गया, वो पढ़ना है। प्लेटो, अरस्तु, कौटिल्य, मैकियावेली, हॉब्स, ये हो जाएंगे, लॉक हो जाएगा, रुसो हो जाएगा, बेंथम, मिल, मार्क्स, गांधी, अर्निबो, अंबेडकर, नेहरू, लोहिया, ये पढ़ने हैं। डायनामिक्स ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी पढ़नी है, यानी भारतीय जो लोकतंत्र की गतिशीलता, पार्टी सिस्टम, कास्ट, रीजन, क्षेत्रवाद की क्या भूमिका, नव सामाजिक आंदोलन, ये भी पहले शामिल थे। इंडिया के रिलेशन कैसे हैं पड़ोसी देशों के साथ, वो आपको पढ़ने हैं ग्रेजुएशन लेवल में। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों दो तीन चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो पॉलिटिकल साइंस क्या है कि एक डायनेमिक डायनेमिक सब्जेक्ट है, तो इसके तहत आपको क्या क्या करना पड़ेगा कि आपको जो टॉपिक हैं वो न्यूज़पेपर से आपको अपडेट करते रहना है, या फिर जो विजन 360 है उसका इंटरनेशनल रिलेशन आता है उसके तहत कुछ टॉपिक हैं, डायनामिक टॉपिक्स है, वो आपको वहाँ से कवर करना है। साथ ही आपको R S Aadha sir, R S Aadha sir की गाइड आती है पॉलिटिकल साइंस के लिए, वो आपको हूबहू पढ़नी है, उसके शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, क्योंकि बिना नोट्स के आप उसको अच्छे से कवर नहीं कर पाएंगे, तो वो आपको नोट्स बनाने हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको करनी है। और अगर आप कोई ऑनलाइन कोचिंग ले रहे हैं तो उसमें भी आपको कोचिंग मटेरियल भी चल जाएगा इसमें। तो ये चीज़ें करनी, अलग अलग कोई गाइड लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब बात करें पोस्ट जो ग्रेजुएशन लेवल है, जिसे एमए लेवल कह सकते हैं एक तरह से, उसके तहत व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद हो गया, पॉलिटिकल सिस्टम हो गया, इसकी प्रणाली क्या है, राजनीतिक विकास, राजनीतिक संस्कृति, इलेक्शंस कैसे होते हैं, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन क्या है, जनप्रतिनिधित्व क्या है, voting behaviour in India, civil society, ये नया टॉपिक ऐड हुआ इस बार। Approaches to the study of international politics, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के उपागम, राष्ट्रीय हित क्या है, राष्ट्रीय शक्ति क्या है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इसमें स्पेसिफिक कर दिया है। यूनाइटेड नेशन पढ़ना है, यूनाइटेड सॉरी यूरोपियन यूनियन पढ़ना है, आसियान पढ़ना है, सार्क पढ़ना है, नाम पढ़ना है, और इनका रोल क्या है और इनकी प्रासंगिकता क्या है, ये आपको पढ़नी है। पहले आपके अल्बा नाम का भी एक संगठन था, वो हटा दिया गया है, तो बहुत ही अच्छा रहा। पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के लिए भी आपको R.S.aadha सर की जो किताब है वो पढ़नी है। इसके अलावा डायनेमिक टॉपिक्स हैं, तो जो जो डायनेमिक टॉपिक्स है करंट से रेलिवेंट करते हैं उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संबंध के लिए न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, वहाँ से फैक्ट निकाल सकते हैं। और पिछले छः से एक साल तक के जो करंट अफेयर्स हैं पॉलिटिकल साइंस से संबंधित, इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित, वो आपको अच्छे से कवर करने हुए हैं, तो वो आपको पॉलिटिकल साइंस के एक डायनेमिक सब्जेक्ट होने के कारण आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो ये सब चीज़ें थी। आ, इसके अलावा दोस्तों आ, बात करें सो साइकोलॉजी आपके सेकंड पेपर में ही आती है, तो उसमें खासा कोई बदलाव नहीं किया गया है, थोड़ा सा बदलाव है लेकिन ज़्यादा बदलाव नहीं है। तो आप सिलेबस इसको देख लीजिएगा साइकोलॉजी के लिए। इसके लिए आप दोस्तों चाहें तो साइकोलॉजी वैसे सेकंड ग्रेड और 1st grade में इजी ही पूछी जाती है। एक तो लास्ट ईयर के जो पेपर्स हैं उनके कोई ओल्ड पेपर्स लेके आ जाइए लास्ट ईयर के, तो आपको साइकोलॉजी के क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाएगी। इसके अलावा कोई सी भी एक गाइड ले सकते हैं, चाहे तो फर्स्ट रैंक की गाइड ले सकते हैं, चाहे अवनी पब्लिकेशन की ले सकते हैं, चाहे वंदना जादौन की जो 1st grade के लिए आती है वो ले सकती है। उनमें से कोई एक गाइड लेनी, ज़्यादा नहीं लेनी है। इसके अलावा ओल्ड पेपर्स की प्रैक्टिस करनी है जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा 1st grade के लिए। इसके अलावा दोस्तों सिलेबस हम डिस्कस कर लिया। किताब आप आपको क्या खरीदनी है, किताबों की बात करें तो पहले तो दे, दो, दोस्तों आपको जो एन सी ई आर टीज लेनी है, एन सी ई आर टीज में इलेवंथ की बात करें तो राजनीतिक सिद्धांत की आती है, ये लेनी है। इसके अलावा दोस्तों इलेवंथ में भारत का संविधान सिद्धांत एवं व्यवहार ये पढ़ना है, ये आपके इलेवंथ वाले टॉपिक कवर होंगे। फिर स्वतंत्र भारत की राजनीति, इसमें राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ वगैरह कवर होगी। उसके बाद समकालीन विश्व रा, राजनीति ट्वेल्थ में चलती है, इसमें आपके शीत युद्ध, अमेरिकी वर्चस्व, ये सब चीज़ें कवर होगी। अंतर्राष्ट्रीय संगठन, यूएन में भारत की भूमिका, ये चीज़ें कवर होगी।
उसके अलावा दोस्तों आपको आर एस आडा आडा सर की जो किताब है, आ, ये किताब लेनी है आर एस आडा सर की पूरी किताब आपके 1st grade syllabus के हिसाब से लिखी गई है। अगर आपके पास पुरानी पड़ी है तो उसको कंटिन्यू रखिए, एक आध टॉपिक ही चेंज हुए हैं, नहीं लाने की जरूरत नहीं है। और अगर आपके पास अभी तक नहीं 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 लिए हैं तो आप दस पंद्रह दिन का वेट किए कीजिए, नई किताब मार्केट में आ जाएगी, तब आप ले लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको एक लक्ष्य राजस्थान, लक्ष्य राजस्थान माफ कीजिएगा, लक्ष्य पॉलिटिकल साइंस 1st grade के लिए आती है प्रश्न संग्रह। तो ये जब आप सारा पढ़ाई कर ले, नोट्स बना ले आर एस आडा सर से, उसके बाद आप प्रश्न प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपको लगता है लक्ष्य प्रश्न संग्रह नहीं लेना तो कोई और प्रश्न संग्रह भी ले सकते हैं, जिसमें अरिहंत का राजनीति विज्ञान प्रश्न संग्रह आता है, जो यूथ कंपटीशन गाइड है उसका प्रश्न संग्रह आता है। कोई भी एक प्रश्न संग्रह ले सकते हैं जो आपकी सुविधा हो, किसी विशेष गाइड के पीछे भागने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा साइकोलॉजी की मैंने बता ही दिया, सिलेबस पे डिस्कशन कर लिया। होपफुली ये वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध रहा होगा। इस वीडियो को देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।